नमस्कार किसान भाइयों, Dr R K Saini के farmers desk YouTube channel पर आपका एक बार फिर स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे गुलाबी सुंडी की रोकथाम के बारे में। इससे पहले मैंने पहली video में इसके जीवन चक्र के बारे में आपको जानकारी दी। आज रोकथाम के बारे में उपायों की चर्चा करेंगे। तो तीन बातों का किसान भाई ध्यान रखें। एक तो ऐसी किस्में या हाइब्रिड लगाएं जो अगेती पकती हों, जितनी अगेती पकेगी उतनी वो सुंडी के प्रकोप से बच जाएगी। दूसरा, कीटनाशकों का उचित समय पर और उचित मात्रा पर और उचित कीटनाशी का प्रयोग करें ताकि हम इसका प्रभावी रोकथाम कर सकें। और तीसरी बात यह है, हमें वो हर काम करना होगा जिससे हमारी फसल पछेती न पके। उदाहरण के लिए हमें अंतिम पानी लगाने के बारे में सावधानी रखनी होगी। अंतिम पानी बहुत पछेता ना लगाएं या बहुत ही हल्का लगाएं। और दूसरा कि यूरिया का प्रयोग कम करें, क्योंकि यूरिया बढ़वार को बढ़ावा देती है और फसल पछेती पकती है। तो और जानकारी के लिए आओ आगे video देखते हैं। किसान भाइयों, पिछले video में मैंने बताया कि गुलाबी सुंडी के जीवन की चार अवस्थाएं होती हैं: अंडा, लार्वा, प्यूपा तथा प्रौढ़। इस video में इस कीड़े की रोकथाम के बारे में मैं चर्चा करूंगा। ये देखिए, इस प्रकार के अंडे होते हैं गुलाबी सुंडी के। इन अंडों से बारीक बारीक सुंडियां निकलकर भोजन की तलाश में तुरंत चल पड़ती हैं। ये देखिए बारीक सुंडी, और कुछ ही मिनटों में ये फलीय भागों यानी कि बोकी, पापड़ी, टिंडे तक पहुंच जाती हैं। जब ये पूरी इनकी उम्र हो जाती है तो ये बाद में प्यूपा में परिवर्तित हो जाती है। देखिए सुंडी किस तरह से प्यूपा में तब्दील होती हुई। और प्यूपा एक ऐसी अवस्था है जिसमें लार्वा के गुण बदलकर पूरी तरह से पतंगे के गुण आने वाले हैं। तो प्यूपा एक ऐसा माध्यम है। तो प्यूपा के अंदर से फिर ये पतंगे निकलते हैं। देखिए प्यूपा का खोल बाकी रह गया है और पतंगा इसमें से बाहर निकल गया है। ये है गुलाबी सुंडी का पतंगा, जो बाद में पौधों पर अंडे देता है और नया नए पीढ़ी की शुरुआत करता है। तो रोकथाम सबसे अच्छा उपाय है कि अगेती पकने या खिलने वाली किस्में या हाइब्रिड लगाएं। कुछ किस्मों के नाम व हाइब्रिड के नाम मैं video में दे रहा हूं। इसके अलावा भी जो मार्केट में और जल्दी पकने वाली किस्में आप लगाएं। देसी कपास लगाने का भी फायदा होगा, क्योंकि देसी कपास जल्दी खिल जाती है तो सुंडी कम लगेगी। कीट गतिविधि की शुरुआती जानकारी के लिए फेरोमोन ट्रैप्स लगाएं।
ये फेरोमोन क्या होता है कि नर पतंगे को आकर्षित करने के लिए मादा पतंगा खास तरह की गंध निकालती है और इस गंध को कहते हैं सेक्स फेरोमोन। इस फेरोमोन के नकली रूप को लैब में बनाया जाता है और इसे पतली नालियों कैप्सूल के माध्यम से खेत में स्थापित कर देते हैं। इससे नर पतंगे ट्रैप में फंस जाते हैं अथवा भ्रमित हो जाते हैं। ऐसा होने पर नर मादा का मिलन नहीं हो पाता और अगली पीढ़ी में प्रकोप कम हो जाता है। अतः नर पतंगों को फंसाने या भ्रमित करने के लिए खेत में ऐसे ट्रैप्स कई जगह लगाएं। तो कीटनाशी कब शुरू करें? इन तीन संकेतों के आधार पर स्प्रे शुरू कर सकते हैं। नंबर एक, प्रति सप्ताह खेत में पाँच छह स्थानों पर पचास साठ बो की पापड़ी का निरीक्षण करें। अगर दस प्रतिशत काने मिले तो आप स्प्रे शुरू कर सकते हैं। ये देखिए, गुलाबी सुंडी द्वारा कानी की गई बो की पापड़ी कलियां। दूसरा तरीका है कि फिरकीनुमा फूल दिखाई दे तो स्प्रे शुरू कर सकते हैं। जैसे कि मैंने पिछले video में बताया कि गुलाबी सुंडी कली फूल के समय ही प्रवेश कर जाती है और फूल ठीक से नहीं खिलता, फिरकीनुमा बन जाता है। तो ऐसे फूल अगर दिखाई दें, इन्हें नष्ट भी करें और आप स्प्रे शुरू कर सकते हैं। इसी प्रकार एक फेरोमोन में पाँच से आठ पतंगे प्रति रात फंसना शुरू कर दें तो वो भी स्प्रे का समय ठीक माना जाएगा। तो ये कुछ दवाइयाँ मैंने इनके नाम लिखे हैं, जैसे प्रोफेनोफोस है, थायोडिकार्ब है, क्विनालफॉस है, साइपरमेथ्रिन है, अल्फामेथ्रिन है, इसके अलावा ट्राइजोफोस है, डेसिस है, एमामेक्टिन बेंजोइट है। तो इनकी दवाइयों में से आप बारी बारी से प्रयोग करें तो गुलाबी सुंडी की अच्छी रोकथाम हो जाएगी। आखिरी चुगाई के बाद खेत में भेड़ बकरियां अवश्य छोड़ें, क्योंकि वह बिनौले खाएंगे तो साथ में सुंडी भी खा जाएंगे। और इन बातों का ध्यान रखें कि जब भी आप पायरेथ्राइड का इस्तेमाल करें तो उसके बाद सफ़ेद मक्खी की समस्या पैदा हो सकती है। इसलिए सफ़ेद मक्खी को नियंत्रित रखने के लिए आपको हर स्प्रे में थोड़ी नीम की दवाई भी मिलानी पड़ेगी। जोड़े बीजों में से अप्रैल से मध्य जून तक बहुत ही कम पतंगे निकलते हैं। जून के आखिर से पतंगों की संख्या बढ़ने लगती है और जुलाई के दूसरे पखवाड़े में सबसे ज़्यादा पतंगे निकलते हैं। तो इसलिए स्प्रे आप जुलाई के आखिरी सप्ताह में शुरू कर सकते हैं। बारह दिन के अंतर पे आप स्प्रे करें। मेरी राय में अक्टूबर के पहले सप्ताह के बाद स्प्रे करना लाभकारी नहीं होगा, क्यों उस समय काफ़ी फसल खिल जाती है। और अंतिम दो स्प्रे में पायरेथ्राइड का इस्तेमाल करने से टिंडे दस दिन पहले खिलेंगे। और बिनौलों को में उपस्थित सुंडी को मारने के लिए सेल्फास से धूम्रित करें। और नए हाइब्रिड आने तक तो हमें कीटनाशी दवाओं का सहारा लेना ही पड़ेगा।
ये सुंडी बहुत ही कम समय के लिए, कुछ मिनटों के लिए ही स्वतंत्र रूप से विचरण करती है पौधों पर, और एक बार अंदर अगर चली गई तो फिर इसका मैनेज करना मुश्किल होगा। इसलिए बारह दिन के अंतर पर कीटनाशी का लगातार कवर बनाए रखें फसल पर, और फसल देरी से न पके इसके लिए पछेता पानी लगाने से बचें या बहुत हल्का पानी लगाएं और यूरिया का कम प्रयोग करें। तो किसान भाई, इस प्रकार इन बातों पर आप ध्यान देंगे तो आप भी नरमा कपास की बम्पर पैदावार ले सकेंगे। धन्यवाद।
जानकारी अच्छी लगी हो तो video को लाइक व शेयर करें तथा चैनल को सब्सक्राइब करें।